हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं A B C I D card kaise banaen. जी हाँ, आप अपने फ़ोन से A B C I D card बना सकते हैं बहुत आसानी से। बस आपको ये वीडियो पूरा वॉच किए रहना है। अभी तक हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। तो आपको सबसे पहले चले जाना है अपने प्ले स्टोर पर। तो हम अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेते हैं। जैसे आप ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर आपको सर्च कर देना है digilocker. तो जैसे आप सर्च कर देंगे तो आपके सामने ये ऐप आ जाएगा। तो आप इसे डाउनलोड कर लेना। तो हम इसे डाउनलोड कर लिए हैं। फिर हम इसे ओपन करते हैं। तो जैसे आप ओपन करेंगे फिर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इंग्लिश पर क्लिक कर देना है और कंटिन्यू कर देना है। तो जैसे आप कंटिन्यू कर देंगे फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं स्किप का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको स्किप पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आप इस पर क्लिक कर देना। तो हम क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको अकाउंट का ऑप्शन दिख जाएगा, क्रिएट अकाउंट का। तो आप इस पर क्लिक कर देना। तो हम क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। जी हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं। फिर आपको फुल नेम का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड का फुल नेम डाल देना है। तो हम डाल देते हैं। फिर यहाँ पर देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको अपने आधार कार्ड का डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डाल देना। तो हम डाल देते हैं। तो जैसे आप डाल देंगे यहाँ पर, फिर आप मेल या फीमेल हैं तो आप उस पर क्लिक कर देना। तो हम मेल हैं तो मेल पर क्लिक कर देते हैं। फिर आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देना है। तो हम अपना मोबाइल नंबर डाल देते हैं। ईमेल आईडी यहाँ पर आपको डाल देना है। तो यहाँ पर हम अपना ईमेल आईडी यहाँ पर डाल दिए हैं। तो जैसे आप डाल देंगे फिर आपको छः अंक का कोई सा एक पिन बना लेना। तो हम बना लेते हैं। तो जैसे आप बना लेंगे फिर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे फिर आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस ओपन हो जाएगा। जी हाँ, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हम सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। फिर आपके फ़ोन नंबर पर एक ओटीपी आएगी, तो आपको ओटीपी डाल देना है। फिर आपको आधार नंबर डाल देना है, सबमिट हो जाएगा। फिर आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है, आधार और यूज, यूजर नेम पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल देना। तो हम अपना आधार नंबर यहाँ पर डाल देते हैं। तो जैसे आप आधार नंबर यहाँ पर डाल देंगे फिर आप, आपको छः अंक का कोड डाल देना है जो आप अभी बनाए थे। तो हम डाल देते हैं। फिर आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप साइन इन पर क्लिक कर देंगे फिर आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपके फ़ोन नंबर पर ओटीपी आएगी, तो आपको यहाँ पर ओटीपी डाल देना है। तो हम अपना ओटीपी डाल देते हैं। तो जैसे आप ओटीपी यहाँ पर डाल देंगे, फिर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके आधार कार्ड का यहाँ पर नाम आ जाएगा। जो भी आपके आधार कार्ड पर फ़ोटो लगी होगी तो यहाँ पर शो हो जाएगी। जी हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं। फिर आपको सर्च बार का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको सर्च बार पर क्लिक कर देना है। जी हाँ, तो हम क्लिक कर लेते हैं। जिससे आप क्लिक कर लेंगे, फिर यहाँ पर आपको सर्च कर देना है ए बी सी। जी हाँ, तो जैसे आप ए बी सी यहाँ पर सर्च कर देंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं A B C I D card का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको A B C I D card पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे, फिर आपके आधार कार्ड का नाम आ जाएगा और आपका डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा, जेंडर आ जाएगा। जी हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं। फिर यहाँ पर आपको एडमिशन ईयर्स पर क्लिक कर देना है। फिर आप जिस साल एडमिशन लिए हैं उस ईयर्स को आप सेलेक्ट कर लेना, 2023, 22, 21, 20। तो हम 2023 में एडमिशन लिए हैं तो 2023 पर क्लिक कर देते हैं। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे यहाँ पर, फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं आइडेंटिटी टाइप का ऑप्शन आ जाएगा, आइडेंटिटी टाइप। तो आप इस पर क्लिक कर देना। तो हम क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, roll number, registration number, new admission. अगर आपके पास रोल नंबर है तो रोल नंबर डाल देना, रजिस्ट्रेशन नंबर है तो रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना, न्यू एडमिशन आप कराए हैं तो आपको न्यू एडमिशन नंबर डाल देना। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आपको नॉन पर क्लिक कर देना है। तो हमारे पास कुछ भी नहीं है तो हम नॉन पर क्लिक कर देते हैं। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं आइडेंटिटी वैल्यू का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप इस पर क्लिक कर देना। यहाँ पर आपको हाई स्कूल या इंटर का रोल नंबर डाल देना है या रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है। अगर आपके पास एग्जाम्पल के तौर पर रोल नंबर है तो आपको आइडेंटिटी टाइप पर रोल नंबर पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको आइडेंटिटी वैल्यू पर रोल नंबर डाल देना। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है तो आपको आइडेंटिटी टाइप पर क्लिक कर देना है, रजिस्ट्रेशन नंबर पर क्लिक कर देना है। फिर जो आप रजिस्ट्रेशन कराए हैं B A B S C B com का, तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है। तो हम डाल देते हैं। तो जैसे आप रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देंगे, फिर आपको सबसे नीचे सेलेक्ट इंस्टीट्यूट नेम का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको एक या दो बार क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक कर देंगे, फिर आप किस यूनिवर्सिटी से B A B S C B com कर रहे हैं, जी हाँ, तो यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको सर्च पर क्लिक कर देना। जैसे हम बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी से बी ए कर रहे हैं तो हम सर्च कर देते हैं बी यू. तो जैसे आप बी you search कर लेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे नाम आ जाएंगे। जी हाँ, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे हम सबसे नीचे जाते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी आ जाएगी। तो हम उस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर आपको सबसे नीचे टिक का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको टिक पर क्लिक कर देना है। फिर आपको सबसे नीचे गेट डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर आपको थोड़ी देर वेट किए रहना है। तो जैसे आप वेट किए रहेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं A B C I D card आपका बन के रेडी हो जाएगा। जी हाँ, अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको बीप्स पीडीएफ का ऑप्शन दिख जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। तो आपका A B C I D card download हो जाएगा। फिर यहाँ से हम बैक आ जाते हैं, फिर हम चलते हैं अपने फाइल मैनेजर पर। तो हम अपना फाइल मैनेजर ओपन कर लेते हैं, डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक कर देते हैं। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे तो आपका A B C I D card यहाँ पर डाउनलोड हो गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि आपको कैसे बनाना है।